हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वी चैनल में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं कॉलेज एडमिशन के बारे में, यानी कि UG, PG, BA, BCom, BSc और एमए, एमकॉम, एमएससी के कॉलेज एडमिशन के बारे में। अगर दोस्तों आपने अभी तक किसी भी कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे हमारा प्राइवेट कॉलेज हो, अब अगर आपने अभी तक अगर किसी भी कॉलेज में अगर आपने दोस्तों एडमिशन नहीं लिया है तो आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों जी हाँ, C L C six round हमारा स्टार्ट हो होने वाला है। जैसा कि आपको पता होगा कि C L C fifth round हुआ था, लास्ट राउंड हुआ था जो कि तेईस नवंबर तक हमारा चला था C L C fifth round, लेकिन इसके बाद काफ़ी सीटें खाली रह गई थी, इसलिए C L C six round को स्टार्ट किया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। तो C L C six round start कब से होने वाला था, मैं इसके बारे में आपको कंप्लीट वीडियो बनाकर बता चुका हूँ, लेकिन आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे C L C six round के टाइम टेबल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सी एल सी का सिक्स राउंड का जो टाइम टेबल है वो आ चुका है, न्यू टाइम टेबल आ चुका है, शेड्यूल आ चुका है पूरा। C L C six round कब से कब तक चलने वाला है, क्या प्रोसेस रहने वाली है, मेरिट लिस्ट कब आएगी, अलॉटमेंट लेटर कब आएगा, फीस कब तक सबमिट की जाएगी, सारी प्रोसेस हम इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। तो वीडियो को शेयर कर देना, साथ ही अगर आपने मेरा new YouTube channel only study complete study subscribe नहीं किया तो उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं C L C six round हमने टाइम टेबल शेड्यूल डाउनलोड कर लिया है, इसको आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स। और दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। whatsapp group को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको जो इसका डाउनलोड लिंक मिल जाएगा और वहाँ पर आपका स्क्रीनशॉट भी इसका मिल जाएगा। ओके, तो देखिए इस यहाँ पर क्या लिखा गया है पूरी जानकारी हम देख लेते हैं। हायर एजुकेशन की तरफ से इसको जारी कर दिया गया है। अट्ठाईस दिसंबर को इसका प्रिंट आउट किया गया था, लेकिन वेबसाइट पर इसको उनतीस दिसंबर, जी हाँ दोस्तों उनतीस दिसंबर को अपलोड किया गया है। दोपहर को एक बजे के टाइम पर इसको अपलोड कर दिया गया था उनतीस दिसंबर को। इसमें क्या लिखा गया है पूरी जानकारी हम देख लेते हैं। यहाँ पर इसको फर्स्ट नंबर को छोड़ दीजिए, इस पैरा को हम ध्यान से समझ लेते हैं। इसमें लिखा गया है कि सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस में ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया के अंतर्गत किसी भी शासकीय स्नातक, स्नातकोत्तर या निजी पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु दिनांक 30 दिसंबर से 5 जनवरी 2021 तक C L C six round. जी हाँ दोस्तों, इस राउंड का क्या नाम है दोस्तों हमारा C L C six round. C L C six round का जो प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है कब से कब तक होने वाला है दोस्तों, 30 दिसंबर से। कब से स्टार्ट होने वाला है, 30 दिसंबर से चलेगा और 5 जनवरी 2021 तक हमारा चलने वाला है। तो 30 दिसंबर से 5 जनवरी 2021 तक हमारा C L C six round चलने वाला है। इस बात को आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए। अब इसका शेड्यूल क्या है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है, पूरा हम शेड्यूल देख लेते हैं। मैं इसको जूम कर लेता हूँ, ध्यान से देखना पूरा वीडियो, तभी आपको समझ में आएगा, अन्यथा आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। ओके, तो इसका इस, आपको टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या लिखा गया है पूरा वीडियो देखना है हमको। यहाँ पर लिखा गया है सबसे पहले कार्य का विवरण, यहाँ पर लिखा गया है स्नातक प्रथम वर्ष। जो फर्स्ट नंबर की जो डेट है वो है स्नातक प्रथम वर्ष यानी कि B A B com B S C की, और जो सेकंड नंबर की जो डेट है वो है M A M com M S C P G की। तो दोस्तों डेट सभी के लिए सेम रहने वाली है, किसी के भी डिफरेंस नहीं है डेट में।
अगर मैं आपसे कहता हूं कि B A B com B S C का है तो वहीं M M com M S C के लिए होने वाला है, और मैं M M com M S C का कहता हूं तो वहीं B A B com B S C के लिए होने वाला है प्रोसेस और टाइम टेबल पूरा। ओके, तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट नंबर को पैरा को देखिए, यहाँ पर लिखा गया है कि महाविद्यालय में सी एल सी चतुर्थ चरण के पश्चात, चतुर्थ चरण के पश्चात सॉरी सी एल सी पंचम चरण, हाँ सी एल सी पंचम चरण में जो सीटें खाली रह गई हैं उनका पोर्टल पर जानकारी प्रदर्शित करना, यानी कि कितनी सीटें खाली रह गई हैं उनकी जो जानकारी हमको कब मिलेगी, उनकी जो जानकारी मिलेगी हमको 30 दिसंबर 2020 को। जी हाँ दोस्तों, 30 दिसंबर 2020 को हमको जानकारी मिल जाएगी कि हमारे कॉलेज में कितनी सीटें खाली रह गई हैं। ओके, इसके बाद में दोस्तों क्या होगा, अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाया है तो अपंजीकृत आवेदकों हेतु ऑनलाइन पंजीयन, यानी कि अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाया है तो अब आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। कब से कब तक रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे? 30 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर, यानी कि 2 दिन आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए मिलेंगे। 2 दिन में ही आपको रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस करना होगा 30 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर के बीच में। ओके, इसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, इसके बाद में दोस्तों आपको अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन अगर आपने अभी तक, यानी कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद में क्या होता है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में हमको अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है, जो कि गवर्नमेंट कॉलेज से भी डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होता है, जो 30 दिसंबर से लेकर 2 जनवरी तक आप वेरिफिकेशन करा सकते हैं। सभी के लिए टाइम जो कि सेम रहने वाला है। तो 2 जनवरी तक हमारा क्या होगा, डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन होंगे। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया है तो रजिस्ट्रेशन के बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अगर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले करा लिया है तो आप आपको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ओके, देखिए आगे चलते हैं, हम आगे देखते हैं आगे क्या लिखा गया है। थर्ड नंबर के पैरा को अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों थर्ड नंबर के पैरा में क्या लिखा गया है, महाविद्यालय पाठ्यक्रम विषय समूह का निर्धारित प्रारूप में पृथक पृथक महाविद्यालय में विकल्प देना। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि हमारी जो चॉइस फिलिंग कैसे होती है, वो चॉइस फिलिंग दोस्तों हमारी ऑनलाइन होती थी, लेकिन दोस्तों अब इस बार क्या होगा दोस्तों, हमारी जो चॉइस फिलिंग होने वाली है ऑफलाइन होने वाली है। पहले क्या होता था, रजिस्ट्रेशन के बाद चॉइस फिलिंग होती थी डायरेक्ट, और इसके बाद हमको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराना होता था। लेकिन दोस्तों अब हमारी जो रजिस्ट्रेशन कराना है, रजिस्ट्रेशन के बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है, और इसके बाद हमारी अब होगी चॉइस फिलिंग, वो भी होगी दोस्तों कैसे होगी, ऑफलाइन। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया है, चॉइस फिलिंग और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिया है पहले, तो अब आपको चॉइस फिलिंग केवल ऑफलाइन करानी और कुछ भी नहीं करना होगा। तो दोस्तों इस बार जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, हमारी चॉइस फिलिंग होने वाली ऑफलाइन होने वाली है। तो जो चॉइस फिलिंग होगी दोस्तों हमारी 4 जनवरी से, कब से स्टार्ट होने वाली है दोस्तों, हमारी 4 जनवरी से चॉइस फिलिंग होगी और ऑफलाइन होगी, यानी कि हमारे कॉलेज में जाकर हमको खुद से चॉइस फिलिंग करनी होगी। यानी कि जिस कॉलेज में हमको एडमिशन ले-, लेने जाना है उसी कॉलेज में हमको चॉइस फिलिंग करनी होगी और उसी दिन करनी होगी। और जो चॉइस फिलिंग का जो टाइम रखा गया है दोस्तों 10:30 बजे से एक बजकर तीस मिनट, यानी कि 1:30 बजे रखा गया है। तो 10:30 बजे से लेकर 1:30 बजे तक ही आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। और दोस्तों चॉइस फिलिंग करते टाइम पर क्या करना होगा, आपको अपने साथ में एक प्रारूप ले जाना होगा। प्रारूप में क्या लेकर जाना होगा, एक प्रपत्र। प्रारूप का मतलब होता है दोस्तों एक प्रपत्र फॉर्म ले जाना होगा। प्रपत्र फॉर्म क्या होता है इसके बारे में कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। कैसे डाउनलोड करना है सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
और किस तरह से इसको प्रपत्र फॉर्म को भरा जाता है इसकी भी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो बना चुका हूँ मैं पहले बहुत सारे। ओके, तो चार जन चार जनवरी को हमारी चॉइस फिलिंग होगी, वो ऑफलाइन होगी चार जनवरी को, और जो साढ़े दस बजे से डेढ़ बजे तक ही होगी, इसका टाइम रखा गया है। डेढ़ बजे के बाद आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाओगे प्रपत्र फॉर्म के साथ में। इसके बाद में दोस्तों, और जो दोस्तों एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो चॉइस फिलिंग का टाइम रखा गया है वो केवल एक दिन का रखा गया है। कितना रखा गया है दोस्तों? एक दिन का। कितना? चार जनवरी। चार एक दिन ही आपकी चॉइस फिलिंग की जाएगी चार जनवरी। इसके बाद में क्या होगा, आपकी मेरिट सूची जारी की जाएगी और मेरिट सूची जारी की जाएगी दोपहर के तीन बजे। तीन बजे हमारी मेरिट सूची आएगी, यानी कि अलॉटमेंट लेटर आएगा, और जो अलॉटमेंट लेटर आएगा वो भी ऑफलाइन आएगा, यानी कि कॉलेज में जाकर ही आपको पता चलेगा। तो दोस्तों अलॉटमेंट लेटर कब हमारा कब आएगा दोस्तों? चार जनवरी को ही आएगा। और जो मेरिट सूची कब आएगी हमारी चार जनवरी को आएगी, यानी कि और चॉइस फिलिंग होगी वो चार जनवरी को ही होगी, यानी कि एक दिन ही आप चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। इसके बाद में आप आपको अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट कर दिया जाता है तो आप फीस सबमिट करनी होगी, और जो फीस सबमिट करने का टाइम रखा गया है चार जनवरी से लेकर पाँच जनवरी, यानी कि चार जनवरी को शाम को छः बजे से स्टार्ट हो जाएगी हमारी फीस सबमिट होना, और पाँच जनवरी को आप रात को बारह बजे तक आपको अपनी फीस सबमिट करनी होगी। और आपको कुछ नहीं करना है। तो सी एल सी जो सिक्स राउंड चलने वाला है हमारा तीस जनवरी से लेकर पाँच जनवरी के बीच में, सॉरी तीस दिसंबर से लेकर पाँच जनवरी के बीच में हमारा जो कि जो सी एल सी सिक्स राउंड चलने वाला है। तो सारी जानकारी समझ में आ गई होगी सी एल सी सिक्स राउंड किस तरह से चलने वाला है, सारी जानकारी आपको मैं आपको बता चुका हूँ। और दोस्तों इसका एडमिशन का प्रोसेस क्या रहेगा इसके बारे में जल्दी ही वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा, तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। ओके, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको प्रोवाइड करा दूँ। और दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा न्यू यूट्यूब चैनल जिसका नाम है only study complete study subscribe नहीं किया है तो उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इस चैनल पर हम स्टडी से संबंधित वीडियो अपलोड करते हैं, तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना है। ओके, तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते समय मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।